नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सिवा में कुछ एक महतोपूर्ण जानकारियों को लेकर के जहां दोस्तों रात को पानी में बादाम को भिंगो कर अगर आप सुबह खाते हैं तो इसके फायदे जानकर चौक जाएंगे आप जिहां दोस्तों आज का हमारा यहीं टॉपिक है कि रात को बादाम को पानी में भींगो दीजिए और फिर खाईए और इसके फायदों के बारे में आज हम सभी जानते हैं दोस्तों शरीर की खोई हुई शक्ति पाने के लिए बादाम की गिरी को दूध में उबाल कर पीना लागकारी रहता है दोस्तों जो बच्चे अभी बोलना सीख रहे हों और आप उनकी इस देरी से चिंतित हों तो भी मक्षन के साथ रात को भींगी और छिली हुई गिरी खिलाएं बोलने लगेंगे वो कमर दर्द जैसे रोगों का अच्छा उपचार है बादाम का सेवन दोस्तों अगर आप कमर दर्द से जूज रहे हैं तो आपके लिए बादाम रामबान की तरह काम करेगा दोस्तों महिलाओं के प्रसूता होने पर उन्हें किसी न किसी रूप में बादाम देना कमजोरी धूर करेगा दोस्तों दातों की रक्षा के लिए बादाम के छिलकों को जला कर मनजन तैयार करें और प्रती दिन प्रयोग करें आपको लाव होगा दोस्तों यदि सुनने की शक्ति कम होने का भाय हो तो बादाम रोगन की एक एक बुंद प्रती दिन कान में डालें लाब होगा दोस्तों औरतों को सफेद पाने लिकूरिया बीमारी हो जाने पर बादाम की गिरियां रात भर भिंगोएं प्राता खिला दें यानि की सुबह सुबह खिला दें दोस्तों लाब होगा सिर की खुशकी मिटाने के लिए सिर पर बादाम रोगन की मालिश करें आपको लाब होगा बादाम के उयल से अगर आप मालिश करते हैं तो बाल न जड़े इसकी लिए भी सिर पर बादाम रोगन की मालिश कर सकते हैं आप दोस्तों दिमागी काम करने वालों को 5-7 बादाम प खाने से पुर्व कुछ घंटे पानी में भिंगो कर रखें छील कर खाएं अथ्वा छील के सहीर फिर पीस कर खाएं तो पूरी पूरी पूश्टिकता मिलेगी दोस्तों बादाम अपने असीम स्वास्थे लावों के लिए जाना जाता है भिंगे बादाम स्वाधानुसार ही नहीं बल्कि स्वास्थे की द्रिष्टी से भी कच्चे बादाम से बहुत ब्हेतर होते हैं दोस्तों द्रम्याने कदट के पेंड पर बादाम लगते हैं इस पेंड़ पर सफेद तथा गुलावी रंग के फूल लगते हैं अप्रेल में लगे फूल अगस्त में फल बन जात इसकी अच्छी फश्ल होती है अफगनिस्तान तो जैसे बादाम का घर ही है , फल का पूंन MAलाकार तथा बारी कंगुरेदार होता है उप्चार भी जान लेते हैं आज हम क्या-क्या इस से उप्चार होते हैं , यानिके फायदे होते है दोस्तों , भींगे-बादाम के फायदे बादाम अपने असीम स्वास्थे लावों के लिए जाना जाता है और यह सबसे ज़्यादा या दाश्ट को बढ़ाने में मदद करने के लिए जाना जाता है बादाम आवश्यक विटामिन और मिनरल जैसे विटामिन E, जिंक, कैल्शियम, मैगनीशियम और उमेगा 3 फैटी ए क्योंकि बादाम के भूरे रंग के छिलके में टनीन होता है जो पोशक तत्तों के और शोषन को रोकता है एक बादाम को पानी में भींगोने से छिलका आसानी से उतर जाता है और नट्स को पोशक तत्तों को रिहा करने की अनुमति देता है भींगा हुआ बादाम पाचन मे भी मदद करता है यह लाइपेज नामक एंजाइम के विग्यप्ति करता है जो वसा के पाचन के लिए फायदे मंद होता है इसके अलवा भींगे हुए बादाम आपके स्वास्त के लिए कई अन्य और फायदे दे सकता है दोस्तों जैसे हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित कर करता है यह बादाम ब्लड प्रेशर के लिए भी अच्छे होते हैं वैज्यानिकों ने पाया कि बादाम का सिवन करने से ब्लड में अलफाट टोको फेराल की मात्रा बढ़ जाती है जो किसी के भी रक्त चाप को बनाए रखने के लिए महतोपूर होता है अध्यान से यह भी से प्रभावी होता है रात में पानी में भींगो कर सुबह छिलका उतार कर बादाम खाने से पढ़ने वाले बच्चों के लिए तो यह बहुत ही फायदेमन सिध्ध होगा दोस्तों बादाम खाना खाने के बाद शूगर और इंसुलीन का लेवर बढ़ने से रुपता है इस इसके अलावा वजन घटाने में भी मददगार होता है बादाम इसमें मोनो अनसेचुएरेटेड फैट आपकी भूख को रोकने और पूरा महसूस करने में मदद करता है भींगा हुआ बादाम इंटि ऑक्सिडेंट का भी अच्छा श्रोथ है यह मुक्त करों के नुकसान स बचा कर उम्र बढ़ाने की प्रक्रिया को रोकता है भींगे बादाम में विटामिन बी सेवेंटिन और फोलिक एसीड कैंसर से लड़ने और जन्म दोश को दूर करने के लिए महत्तोपूर्ण होते हैं दोस्तों इसके साथ साथ खराब कोलेस्ट्रोल के नियंतरण में भी काम आता है उच्छ कोलेस्ट्रोल की समस्या आज भारत में सबसे आहम बेमारियों में से एक होती जा रही है उच्छ कोलेस्ट्रोल हिरदय रोग और दिल की धमनियों में रुकावट सहीद कल परकार के रोगों का एक कारक है इस समस्या के लिए बादाम आपकी मदद कर सकता बादाम शरीर में अच्छे कोलिस्ट्रोल के मातरा को बढ़ाने में खराब कोलिस्ट्रोल के स्टर को कम करने में बहुत मददकार होता है दोस्तों दिल को स्वस्त रखें वैग्यानिकों के शोधों के अनुसार बादाम एक बहुत ही शक्तिसाली एंटि ऑक्सिडेंट एजन्ट है जो एलडियल कॉलिस्ट्रोल के आक्सी करन को रोकने में मदद करता है बादाम के ये गुण दिल को स्वस्त रखने और पूरे हृदय प्रणा में भींगे हुए बादाम को आप शामिल करें दोस्तों बादाम के फायदे अक्सर लोगों को लगता है कि बादाम के वल दिमाग को दुरुस्त रखने में कारगर है लेकिन बादाम में मौझूद मिनरल्स विटामिन डैटरी फाइबर दिमाग को तरू ताजा रखने के सा साथ शरीर की मेटाबलेजम में भी मददगार होता है जो रोजाना बादाम का सिवन करना सेहत के लिए काफी फायदे मंद होता है आज हम आपको बादाम के गुनों के भारे में तो बताए हैं दोस्तों अभी तक आप सुनते आ रहे थे रोजाना बादाम के अगर पांस से साथ गेरी खाते हैं तो कोलेस्ट्रोल का लेवल कंट्रोल रहता है इसके तेल की मालिश से छोटे बच्चों को बहुत लाब होता है दोस्तों खून में शुगर की मात्रा और इंसुलीन के स्तर को नियंतरित करने में ये काफी आहम भूमिका निभाता है नियमित रूप से इनका सेवन करने से डाइबीटिज जैसी बिमारी को भी काबू किया जा सकता है दोस्तों बादाम खाने से कबजी की परिशानी दूर होती है इतना ही नहीं इसके सेवन से पाचन क्रिया मजबूत होती है गर्ववती महिलाओं के लिए बादाम बहुत फायदे मंद होता है इसमें फोलिक एसिड मौजूद होता है दोस्तों जिससे मा के गर्व में पल रहे बच्चे का स्वास्त ठीक रहता है इससे बच्चा स्वस्त पैदा होता है दिमाग को दुरुष्ट रखने के लिए ये काफी लाफ दयक होता है गर्व में पल रहे बच्चे के लिए विश को दिनों में बादाम की गीरी को रात में पानी में भींगो कर सुबह छिलका उतार कर खाना चाहिए ये ध्यान रखने वाली मुख्य बात होती है दोस्तों कि सर्दियों में आप छिलके के साथ खा सकते हैं बादाम को गर्मियों में आप बादाम को भींगो दे रात को और सुबह उसका छिलका उतार करके तब खाएं आपके लिए बेहदलाप कारी सावित होगा तो ये थी आज की हमारी जानकारी दोस्तों आप सभी के लिए अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्तो पूने जानकारी को ले करके तब तक के लिए धान्यवाद नमस्कार दोस्तों